श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आज उनतीस अक्टूबर साथ ही दिन शनिवार है, शनिवार का दिन पड़ रहा है। लेकिन आज हम आपको ये जो उपाय बताने जा रहे हैं, इस उपाय को आप लोगों को शनिवार के दिन नहीं बल्कि किसी भी शनिवार को आप इस उपाय को कर सकते हैं। आज के दिन के लिए ये उपाय नहीं है, चाहे जिस दिन आप लोग, जिस शनिवार को आप लोग इस उपाय को कर सकते हैं, लेकिन खासकर यह उपाय शनिवार के दिन करते हैं तो बहुत ही अच्छा आपको लाभ इससे प्राप्त होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों, कहा जाता है कि जो ये शनिवार का दिन होता है, शनिवार का दिन भगवान शनिदेव को समर्पित होता है। साथ ही दोस्तों, शनिवार के दिन इन उपायों को करने से भगवान शनिदेव प्रसन्न होते हैं। साथ ही घर में जो विघ्न बाधाएं होती हैं, जो कलह होता है, उसे ये उपाय करने से दूर करते हैं। साथ ही इन उपायों को करने से भगवान शनि का जो प्रकोप होता है वो शांत होता है, जिसकी वजह से हमारे घर में कलेश नहीं होते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप लोगों को आज के दिन और शनिवार के दिन क्या करना चाहिए। तो दोस्तों, कहा जाता है कि शनिवार के दिन जो सरसों का तेल होता है उसका विशेष महत्व होता है। शनिवार के दिन कहा जाता है कि सरसों के तेल का दान आदि करने से भी पुण्य प्राप्त होता है और साथ ही भगवान शनिदेव का प्रकोप दूर होता है, वो शांत होते हैं और प्रसन्न होते हैं। साथ ही ये भी मान्यता है कि शनिवार के दिन अगर रात्रि के समय कोई व्यक्ति अपने घर की चौखट पर एक तेल का दीपक जलाकर रखता है तो उससे भी घर में आने वाली जो आर्थिक समस्याएं होती हैं, जो विघ्न बाधाएं होती हैं, वह खत दूर होती हैं, आपके घर में प्रवेश नहीं कर पाती हैं और आपके घर में प्रवेश कर चुकी हैं तो वह बाहर चले जाती हैं और आपके घर में सुख शांति का अभाव होता है। साथ ही भगवान शनिदेव भी इस कार्य को करने से प्रसन्न होते हैं। तो दोस्तों, आप सभी इस कार्य को शनिवार के दिन रात्रि के समय सोने से पहले जरूर कीजिएगा, आपको बहुत अच्छा इस कार्य को करने से लाभ प्राप्त होगा। वीडियो बहुत छोटी थी, वीडियो को अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।